Hey guys, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी एकदम नए तरीके से आलू गोभी की सब्जी। आपने इस तरह से कभी नहीं बनाई होगी, अगर कभी नहीं बनाई है तो एक बार इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करिएगा। ये आपको इतनी पसंद आएगी कि आप इसे बार-बार बनाना पसंद करेंगे। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। हलवाई जैसी टेस्टी आलू गोभी की सब्जी बनाने के लिए हमने यहाँ पर कढ़ाई में एक लीटर के जितना पानी गर्म होने के लिए रखा हुआ है। इसमें हम आलू और गोभी और टमाटर को बॉईल करेंगे। तो दो मिनट तक हमें इसे तेज़ आंच में उबालना है। तो ये देखिए सारी चीज़ों को हमने इस तरीके से आलू को लंबा लंबा काटा हुआ है और गोभी के भी मीडियम साइज़ के टुकड़े किए हैं। तो इस तरह से बस इसे दो से तीन मिनट तक ही इसे ऐसे हाई फ्लेम में बॉईल कर लेना है। बस ब्लांच करना है इसको हल्का सा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, दो मिनट हो गए हैं और इस तरीके से ये बॉईल कर लिया है मैंने। इसे हम एक छलनी में निकाल लेंगे ताकि इसका जो अतिरिक्त पानी है वो निकल जाएगा। ये देखिए टमाटर को थोड़ा हम ज़्यादा देर के लिए बॉईल करेंगे, तो एक मिनट तक इसे हम और बॉईल करेंगे ताकि इसका जो छिलका है वो अच्छे से निकल जाए। ये देखिए इसे भी हम प्लेट में निकाल लेंगे और इसका छिलका हटा करके ठंडा करके हमें इसका पेस्ट तैयार करना है, यानी कि हमें इस सब्जी में पके टमाटर की प्यूरे डालनी है। अब एक कढ़ाई में तेल रखा हुआ है मैंने, आलू को हम भून लेंगे। ये देखिए मीडियम फ्लेम में हमें आलू को अच्छा सा सुनहरा कलर आने तक फ्राई करना है। तो आप देख सकते हैं आलू हमारे अच्छे से भुन गए हैं, तो इन्हें अब हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। और इस तरीके से जब टुकड़े काटते हैं तो ज़्यादा अच्छे लगते हैं। वैसे आप चाहें तो चौकोर टुकड़े में भी काट सकते हैं। आलू निकाल लिया हुआ है, इसी में अब हम गोभी को भी फ्राई कर लेंगे। तो मीडियम फ्लेम में हम गोभी को भी फ्राई करेंगे इस तरीके से, जब तक कि इसके ऊपर की लेयर हल्की सी ब्राउन नहीं हो जाती है। ये देखिए फ्रेंड्स, गोभी भी हमारी अच्छे से फ्राई हो चुकी है, तो इसे भी हम उसी प्लेट में निकाल लेंगे। अब वो जो तेल था वो मैंने हटा दिया था। हम इसमें इस सब्जी को सरसों के तेल में बनाएंगे। तो इसमें मैंने सरसों का तेल डाला हुआ है, लगभग पाँच से छः चम्मच के जितना। तेल को अच्छे से धुआं उठने तक गर्म करेंगे, फिर हम फ्लेम को एकदम लो कर देंगे। अब यहाँ पर एक बड़ी इलायची ली हुई है मैंने, एक तेज़ पत्ता, एक दालचीनी का टुकड़ा है और दो से तीन लौंग ली हुई है। खड़े मसाले आप अपनी पसंद के भी डाल सकते हैं। एक चम्मच जीरा डाल देंगे और जीरा को अच्छे से चटका लेंगे। अब हम इसमें एक इंच अदरक का टुकड़ा बारीक कटा हुआ डालेंगे। सात से आठ कलियां लहसुन की हैं जिसे हमने फाइनली चॉप करके डाला हुआ है। लहसुन टोटली ऑप्शनल है, अगर आप लहसुन प्याज नहीं खाते हैं तो आप इसे बिना लहसुन प्याज के भी बना सकते हैं। हल्का सा भूनेंगे और इसमें हम डालेंगे एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट, ये है एक चम्मच बेसन। तो एक बड़ा चम्मच बेसन डाल करके फ्लेम को लो कर देना है और इसे अच्छे से भूनना है। साथ ही साथ हम इसमें धनिया पत्ता डाल देंगे थोड़ा सा और दोनों चीज़ों को अच्छी सी खुशबू आने तक भूनेंगे। इस तरह से धनिया डालेंगे तो सब्जी में इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो अच्छे से भुन गया है। एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक बड़ा चम्मच धनिया का पाउडर डाला हुआ है मैंने, आधा चम्मच हमने इसमें डाला हुआ है गरम मसाला।
फ्लेम को लो रखना है, एकदम धीमी आंच में हम इसे अच्छे से भूनेंगे। सब्जी का कलर बहुत अच्छा आता है इस तरीके से बनाने में। आप देख सकते हैं बेसन की वजह से हल्का सा फूला फूला सा लग रहा है और सारे मसाले अच्छे से भुन गए हैं, अच्छी सी खुशबू आने लगी है। तो जो टमाटर हमने बॉईल किए थे उनका हमने पेस्ट तैयार कर लिया हुआ है, वो डाल देंगे। आप चाहें तो इसमें कुक्ड टोमेटो प्यूरी भी डाल सकते हैं। अब हमें टमाटर को अच्छे से भूनना है जब तक कि तेल ना अलग होने लगे। तो थोड़ी सी हम इसमें हींग डाल देंगे और आधा चम्मच के जितना हम इसमें डालेंगे चना मसाला। चना मसाला यानी कि जो छोला मसाला होता है वो डालेंगे। इससे इस सब्जी में बहुत गजब का टेस्ट आता है। अब दो बड़े चम्मच हम इसमें डालेंगे दही। ये देखिए फ्लेम को एकदम लो कर देना है जब आप दही डाल रहे हो और कंटिन्यू इसे इस तरीके से हिलाते रहिए। ये देखिए ऐसे हिलाते रहिए, नहीं तो जो दही है वो फट सकती है। तो ऐसे चलाते रहें। थोड़ी देर में आप देखेंगे कि ये अच्छे से भुन जाएगा और फटेगा भी नहीं। मसाले से एकदम तेल अलग होने लगे तब तक हमें इसे भूनना है। तो आप देख सकते हैं मसाला कितने अच्छे से भुन गया है, कढ़ाई में बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है और तेल भी छोड़ दिया है। तो तीन हरी मिर्च को हमने इस तरह से बड़े-बड़े टुकड़े में काट के डाला हुआ है। तीखा आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे एक बड़ा चम्मच मिल्क पाउडर। आप चाहें तो इसमें मावा या खोया भी डाल सकते हैं, एक से दो चम्मच के जितना। अगर नहीं है तो आप मिल्क पाउडर डाल दीजिए सिंपली सा, इससे बहुत ही गजब का टेस्ट आता है। नहीं ट्राई किया है तो एक बार तो ट्राई करना बनता ही है। अच्छे से मिक्स करेंगे, हल्का सा भून लेंगे, नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार और थोड़ी देर के लिए इसे भूनेंगे। तो ये देखिए मसाला कितने अच्छे से भुन गया है। इसी कंसिस्टेंसी तक हमें भूनना है जब तक कि एकदम तेल ना छोड़ दे। जब ग्रेवी से तेल अलग होने लगे तो हम इसमें डाल देंगे एक कप एकदम खौलता हुआ गर्म पानी। ध्यान रखिए हमें इस सब्जी में गर्म पानी ही डालना है। गर्म पानी डालने से सब्जी का जो ग्रेवी का कलर होता है वो बहुत अच्छा आता है। तो जैसे ही ग्रेवी में बॉईल आ गया है, एक मिनट तक मैंने इसे पकाया हुआ है और अब हम इसमें डाल देंगे ये फ्राई की हुई आलू और गोभी। तो ये देखिए इस तरह से डाल दीजिए। थोड़ा सा भी आपको लिक्विड लग रहा होगा बट इसे हम पकाएंगे चार से पाँच मिनट तक ताकि जो भी मसाले हैं वो आलू और गोभी में अच्छे से आ जाएं। तो हम इसे ढक देंगे और ढक करके हम इसे दो से तीन मिनट तक कुक करेंगे। ये देखिए दो से तीन मिनट तक मैंने इसे कुक किया हुआ है। और अब जो सब्जी की थिकनेस है वो कुछ इस तरीके की है। अगर आप बिल्कुल सूखा करना चाहते हैं तो थोड़ा सा और पका सकते हैं। अब हम इस स्टेज में डाल देंगे टमाटर। एक टमाटर को हमने चार टुकड़े में काट के डाला हुआ है। साथ ही साथ डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। बस ये जो टमाटर है उन्हें हमें थोड़ा सा पकाना है एक दो मिनट के लिए, यानी कि इसमें हल्का सा कच्चापन का टेस्ट रहना चाहिए। और इस तरीके से सब्जी में टमाटर पड़े होते हैं तो वो देखने में भी बहुत अच्छे लगते हैं। तो बस दो से तीन मिनट तक मैंने पका लिया हुआ है। और ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारी बहुत ही टेस्टी एकदम अलग तरीके की हलवाई जैसी आलू गोभी की सब्ज़ी बनके तैयार है। इसे आप गर्मा गर्म पूरी पराठे के साथ खाएं, आपको बहुत पसंद आएगी। रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ।